2047 तक भारत को मुस्लिम राष्ट बनाने का सपना देखने वाले PFI यानि Popular Front of India को केंद्र सरकार ने प्रतिबंधित कर दिया है Popular Front of India और इससे जुड़ी संस्थाओं को 5 साल के लिए प्रतिबंधित किया गया है केंदी ग्रहमंत्राले ने इसको लेकर अधिसूचना भी जारी कर दी है इन सभी को अगले 5 साल के लिए गैर कानूनी एसोसियेशन घुशित किया गया है नोटिफिकेशन में केंद सरकार ने प्रतिबंध के पीछे की कई वजहें गिनाई है ग्रहमंत्राले ने बताया कि पीफाई और अन्य संगठोनों ने किस तरह भारत में आतंक फैलाया भारत सरकार ने इन संगठोनों के 10 गुनाह सामने रखे हैं पीफाई के सभी काले अध्यायों को हम आपके सामने रखेंगे और बताएंगे किन कारनौमों की वजह से पीफाई को बेंड किया गया है और अब तक इसने कहां कहां अपने पैर पसारे आतंक मचाया नमस्कार में हुसत्यम शर्मा और आप देख रहे हैं दखल न्यूज का विशेश कारिक्रम चर्चाए खार्स पटना में 12 जुलाई को प्रसानमंत्री की रैली में हमले की साजिश रची गई हमला करने के लिए बकाईदा एक ट्रेनिंग कैम भी लगाया गया था मकसद था 2013 जैसी घटना को अंजाम देना अक्टूबर 2013 में पटना गांधी मैदान में ततकालिन भाजपा के स्टार प्रचारक नरेंद्र मोदी की रैली में सिलसले बार बंबलाश्ट हुए थे उसके पीछे इसी प्याफाई संगठन का हाथ था जिसके बाद जाँच अजनसियों के कान खड़े हुए प्याफाई के पंधर राजियों के 93 ठीकानों पर 20 सितंबर को NIA ED ने ऑपरेशन ऑक्टोपस के तहत छापे मारी की जिसमें कोजी कोड से प्याफाई वरकर शफीख पायथे को गिरफतार किया गया है इसमें एक बात और निकल कर सामने आई वो ये कि प्याफाई को खाड़ी देश से फंडिंग होती है पैसा हवाला की जरिये आता है मोदी रैली के दोरान पटना पुलिस देफुलवारी शरीफ से तीन आतंकी को गिरफतार किया ये सभी प्रधानमंती की रैली पर हमले की साजी सरच रहे थे इन आतंकी के पास से साथ पन्नू का दस्ता वेज बरामाद हुआ था जिसके कवर पर 2047 लिखा था आतंकीयों ने 2047 तक भारत को इसलामिक राष्ट्र बनाने का मिशन रखा था इनके मेंबर्स देश भर में कई आपराधिक साजीशों में शामिल रही है अब आपको PFI की पूरी कहानी और इनके काले कारनामों को बताते हैं PFI यानी Popular Front of India इसलामिक संगठन है ये संगठन अपने को पिछडों और अल्प संख्यकों के हक्त में आवाज उठाने वाला बताता है संगठन की स्थापना 2006 में National Development Front NDF के उत्तरा अधिकारी के रूप में हुई संगठन की जड़े केरल के काली कट में गहरी है फिलहाल इसका मुख्याल है दिल्ली के शाहिन बाग में बता जा रहा है शाहिन बाग वो इलाका है जहां पर C.A.A. और N.R.C. के विरोध में पूरे देश में सो दिन तक लसप से लंबा अंदोलन चला एक मुस्लिम संगठन होने के कारण इस संगठन की ज्यारा तर गतिविदिया मुस्लिमों के हितों को लेकर रहती है हाला की वे इस बहाने राजनीती का खेल खेलते हैं जिसमें वे दलित और OBC को भी अपने साथ जोरने की कोशिश करते आए हैं और इसी के तहट कई बार इन्हों ने हिंदों के बीच हिंसा भड़काने में अपनी पूरी भूम का निभाई कई ऐसे मौके आये जब इस संगठन से जुरे लोग मुस्लिम आरक्षन के लिए सड़कों पर आए हैं संगठन 2006 में उस समय सुर्खियों में आया जब दिल्ली के राम लिला मैदान में इनकी तरफ से नेशनल पॉलिटिकल कॉंफरेंस का आयोजन किया गया था तब लोगों की एक बड़ी संख्या ने इस कॉंफरेंस में अपनी उपस्तिती दर्ज कराई गी आज के लिए संगठन देश के साथ पाकिस्तान, बंगलादेश, श्रिलंका और अन जगहों पर भी एक्टिव है देश की बात करें तो कहा जा रहा है कि संगठन की जड़े 24 राज्यों में फैली हुई है कहीं पर इसके सदस्यादिक सक्री हैं तो कहीं पर कम मगर मुस्लिम बहुल इलाकों में इनकी जड़े काफी गहरी है संगठन खुद को नियाय स्वतंता और सुरक्षा का हिमायटी बताता है लेकिन सच्चाई कुछ और ही निकल कर सामने आई है PFI के कुछ संस्थापक सदस स्टूडेट इस्लामिक मुव्मेंट आफ इंडिया सिमी के नेता रही है PFI का संबंद जमात उल मुजाहिद दीन बगला देश जे एमबी से भी रहा है ये दोनों संगठन प्रतिबंधित संगठन है PFI के वैश्विक आतंगवादी समुहों जैसे इस्लामिक स्टेट आफ इराक एंड सीरिया ISIS के साथ भी होने की इनकी खबरे है PFI और इसके सहयोगी संगठन ये संबंद संस्थाएं या अग्रणी संगठन चोरी छिपे देश में असुरक्षा की भावना को बढ़ावा देकर एक समुदाय के कट्टरपंद को बढ़ाने के लिए काम कर रहे है PFI कई आप्राधिक और आतंग की मामलों में शामिल रहा है कई मामलों में ये इसपश्ट हुआ है कि PFI हिंसक और देश विरोधी गत्वीडियों में भी शामिल रहा है जिनमें एक कॉलेज प्रोफेसर का हाथ काटना अन्धर्मों का पालन करने वारे संगठनों से जुड़े लोगों की निर्मम हत्या करना प्रमुक लोगों और स्थानों को निशाना बनाने के लिए विसपोटक प्राप्त करना सारवजनिक संपत्ति को नुकसान पहुचाना है PFI का काम आपराधिक कृत्य और जगन नहत्याए सारवजनिक शान्ति को भंकरना और लोगों के मन में आतंक का भै पैदा करना है PFI के अपदाधिकारी और काडर तथा इससे जुड़े अन्य लोग बैंकिंग चैनल हवाला दानाधिक के माध्यम से सुनियोजित आपराधिक शड़ेंद के तहत भारत के भीतर और बाहर से धनी कठा करते हैं और फिर उस धन को वैद दिखाने के लिए कई खातों के माध्यम से उसका अंतरन लेरिंग और एकी करन करते हैं और आपको जानकर हैरानी होगी की ऐसे धन का प्रयोग भारत में विभिन आपराधिक, विद्विरुद्ध और आतंकी कार्यों के लिए होता है कई बार उत्तर प्रदेश, करनाटक, गुजरात, राज्य, सरकारों ने PFI को प्रतिवंधित करने की मांग की PFI और इसके सहयोगी संगठन या संबद संस्थाएं या अग्रणी संगठन देश में आतंक फैलाने और इसके द्वारा राष्ट की सुरक्षा और लोक विवस्था को खतर में डालने की इरादे से हिंसक आतंकी गद्विदियों में शामिल रहे हैं तता PFI की राष्ट विरोधी गत्विदियां राज के समवैधानिक धाचे और संप्रभूता का अनाधर और अवहला करते हैं और इसलिए इनके विरुद तत्काल और त्वरिद कारवाई होनी चाहिए अब PFI को लेकर केंद्री सरकार का मत है कि यदि PFI और इसके सहयोगी संगठनों पर तत्काल रोक नहीं लगाई गई तो PFI और इसके सहयोगी संगठन इसको देश विरोधी कामों में उप्योग करेंगे जैसे ये संगठन अपनी विद्धान सात्मक गत्विदियों को जाई रखेंगे जिसमें लोग के विवस्था भंग होगी और राष्ट का समवेधानिक धाचा कमजोर होगा आतंक आधारित पश्चा गामी तंत्र को प्रोथसाहित एवं लागू करेंगे यानि आतंक वादी गत्विदियों को बढ़ाएंगे एक वर्ग विशेश के लोगों में देश के प्रती असंतोष वैदा करने के उद्देशी से उनमें राष्ट विरोधी भाबनाओं का भड़काना और उनको कट्टर वाद के प्रती उखसाना जाई रखेंगे देश की अखनता, सुरक्षा और संपरूता के लिए खत्रा उत्पन करने वाली गत्विदियों को ओतेज करेंगे केंद्र सरकार का मानना है कि PFI और इसके सहयोगी संगठोनों को प्रत्रिवन्दित करना जरूरी है केंद्र सरकार ने विद विरुद्ध क्रिया कलाप निवारन अधिनियम 963 की धारा 3 की उपधारा 2 द्वारा प्रत्त शक्तियों को अप्रयोग करते हुए पॉपुलर फ्रेंट आफ इंडिया यानि PFI और इसके सहयोगी संगठोनों रिहेब इंडिया फाउंडेशन, RIF, Campus Front of India, CFI, All India Imam Council, AIIC, National Confederation of Human Rights Organization, NCHRO, National Women's Front, Junior Front, Empower India Foundation और रिहेब फाउंडेशन केरल सहित को बैन कर दिया है ग्रह मंतराले ने पांच वर्ष के लिए प्रतिवंधित किया है इन्हें पर सवाल यह है कि जब ये संगठन इतने खतरना की रादोवाले हैं जो आतंगवाद का साथ दे रहे हैं, दंगा करवा रहे हैं उनको सिर्फ पांच साल का बैन ही क्यों, क्यों ना अजीवन प्रति साल मना रहा होगा तब भारत को इसलामिक राष्ट बनाना है, इस दस्तावेज में ये भी लिखा है कि दस प्रतिशत मुस्लिम भी साथ दें तो कायरों को घुट्टों पर ला देंगे, CAA कानून और हात्र जैसी घटनाओं में भी सरकार के खिलाफ लोगों को भड़काने में इन संगठनों का हाथ रहा है, जाच एजनसी ने देश के 15 राजियों में PFI के 106 वरकर्स को गिरफतार किया था, इन में संगठन प्रमुक ओमा सालम भी शामिल थे, इस पूरे आउपरेशन में NIA और ED के 500 अफसर सर्च में शामिल थे, PFI नेता अतंकवादी गद्पिधियों के लिए पैसे हसियार चलानी की ट्रेनिंग और मुस्लिमों को कट्टर पद्धी बनाने का काम करती थी, मध्यपदेश में हुए दंगों में भी इनकी भूमिका सामने आई है, वहीं अब कुछ मुस्लिमों के हितैसी बने नेताओं ने इस पर राज़नीती भी शुरू कर दी है, कॉंग्रेस नेता दिगविजे सिंग ने PFI की तुलना RSS और हिंदू संगठोनों से कर डाली, वोटों की राज़नीती देश को कहां ले जाएगी, ये शायद इन देश विरोधी समर्थक नेताओं को पता है, लेकिन सत्ता और पद का लालच शायद देश से बड़ा हो गया है, बहराल अब देखना ये होगा कि किस तरह से देश की जनता देश द्रोस अंगठन के समर्थकों को जवाब देती है, आज के चचाए खास में इतना ही, फिर मिलेगे नए मुद्दे के साथ, नई देश और दुनिया की ख़बरों की जानकारी के साथ, नमस्कार. Rabindranath Tagore University, the pioneers in skill development with focus on creating industry-ready professionals. Join India's premier skill-based university, Rabindranath Tagore University. आप देख रहे हैं दखल नियूज